सब्सक्राइब कीजिए government employees news channel को और बेल आइकन को दबाइए हर खबर सबसे पहले देखने के लिए।
आप सभी का एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel government employees news में। दोस्तों आज इस video में हम चर्चा करेंगे विभिन्न सरकारी विभागों द्वारा केंद्रीय कर्मचारियों, रेलवे कर्मचारियों, सैन्य कर्मियों और पेंशनर्स के लिए सितंबर दो हज़ार अठारह के दौरान जो जारी किए गए हैं ऑफिस मेमोरेंडम है, कुछ इंपॉर्टेंट सर्कुलर्स हैं उनके बारे में। तो उम्मीद करते हैं कि यदि आपने पूरे महीने में कोई भी video हमारा नहीं देखा है और यदि आप ये video देख लेते हैं तो आपको सारी जानकारी मिल जाएगी कि इस महीने के दौरान कौन कौन से महत्वपूर्ण परिवर्तन यहाँ पर केंद्रीय कर्मचारियों पेंशनर्स के लिए किए गए हैं और कौन कौन से आदेश उनके संबंध में जारी किए गए हैं। तो आप बने रहिए इस video के साथ, video को पूरा देखिए, अच्छा लगे तो लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ में जरूर शेयर करें और यदि आप कोई इंप्रूवमेंट चाहते हैं तो उसके लिए भी आप कमेंट जरूर करें। और दोस्तों video के डिस्क्रिप्शन में कुछ इंपॉर्टेंट बुक्स का भी लिस्ट दिया गया है, तो आप वो बुक्स भी परचेज कर सकते हैं और आप उनका भी लाभ उठा सकते हैं। तो सबसे पहले हम चर्चा कर लेते हैं कि बीस सितंबर दो हज़ार अठारह को department of personnel and training की तरफ से एक ऑफिस मेमोरेंडम जारी किया गया था और इसमें केंद्रीय कर्मचारियों के लिए जो एल टी सी है यानी लीव ट्रेवल कंसेशन, उसको North East region, Jammu and Kashmir, Andaman Nicobar के लिए दो साल के लिए इसे और बढ़ा दिया है। तो इसका मतलब ये रहेगा कि अब कोई भी केंद्रीय कर्मचारी जो कि अपनी जो होम ट्रेवल कंसेशन है यानी एच टी सी है उसको एल टी सी में कन्वर्ट कर सकता है और इस सुविधा का लाभ अब वो पच्चीस सितंबर दो हज़ार बीस तक ले सकता है। तो यहाँ पर अभी जो केंद्रीय कर्मचारी हैं वो छब्बीस सितंबर यानी पच्चीस सितंबर दो हज़ार बीस तक अपनी एक एच टी सी को एल टी सी में कन्वर्ट कर सकते हैं और वो उसके दौरान वो Jammu Kashmir, North East region, Andaman Nicobar की जर्नी प्राइवेट एयरलाइंस के द्वारा कर सकते हैं। तो काफ़ी अच्छी खबर यहाँ पर सभी केंद्रीय कर्मचारियों के लिए निकल के आई है। उसके बाद में कुछ टर्म्स और कंडीशंस हैं, इसके लिए हमने पहले से एक video बनाया हुआ तो वो भी आप देख सकते हैं। उसके बाद में जो दूसरी खबर वो है अट्ठाईस सितंबर दो हज़ार अठारह को वित्त मंत्रालय के का जो डिपार्टमेंट ऑफ एक्सपेंडिचर है उसके द्वारा एक महत्वपूर्ण ऑफिस मेमोरेंडम जारी किया गया था और, और उसके अनुसार अब सर वित्त मंत्रालय ने यह मांग मान ली है कि ऐसे सभी केंद्रीय कर्मचारी जिनका कि सिक्स पे कमीशन के दौरान या तो किसी पोस्ट के लिए उनका डायरेक्ट रिक्रूटमेंट हुआ है या फिर उनका प्रमोशन हुआ है और उनकी जो पे है वो उस पोस्ट के जो मिनिमम एंट्री पे है उससे कम है, तो उन्हें एंट्री पे का लाभ यहाँ पर दिया जाएगा। तो ऐसे सभी केंद्रीय कर्मचारियों को बड़ा लाभ यहाँ पर मिलने वाला है और उनको सिक्स पे कमीशन और सातवें पे कमीशन का लाभ एक साथ मिलेगा और इससे उन्हें एक काफ़ी मोटा एरिया यहाँ पर मिलने वाला है। इसके बारे में पहले से भी हमने video बनाया हुआ था, आप वो video भी देख सकते हैं। और दोस्तों उसके बाद बाद में एक आदेश जारी किया गया था local ta da के बारे में। तो अब यहाँ पर वित्त मंत्रालय ने वित्त मंत्रालय का जो डिपार्टमेंट ऑफ एक्सपेंडिचर है उसने बारह सितंबर दो हज़ार अठारह को local ta da के बारे में एक आदेश जारी किया था कि यदि कोई केंद्रीय कर्मचारी लोकल जर्नी यानी मोर देन एट किलोमीटर्स की जर्नी करता है अपने रेगुलर जो प्लेस ऑफ ड्यूटी है उससे, तो उसे local ta da दिया जाएगा और उसके लिए जो चार्जेस है वो इस प्रकार से रेस्ट्रिक्ट किए जाएंगे। तो उस local ta da के लिए होटल अकोमोडेशन नहीं दिया जाएगा। उसके बाद में जो travel travel with in city है माइलेज है उसके लिए जो इतना फील्ड में है तो जो allowances है जो रेट है वो एप्लीकेबल रहेगी। उसके बाद में जो फूड चार्जेज है वो उनको फिफ्टी परसेंट यहाँ पर रेस्ट्रिक्ट कर दिया जाएगा कि यदि जो एब्सेंस फ्रॉम हेडक्वार्टर है वो बारह घंटे से ज़्यादा है तो fifty percent of lump sum amount का यानी जो फूड चार्ज है उसका भुगतान किया जाएगा। तो इस टेबल के अकॉर्डिंग जो local ta da है वो रेस्ट्रिक्ट किए जाएंगे। तो इसमें जो एड जो यदि हेडक्वार्टर से जो एब्सेंस है वो छः घंटे से कम है तो यदि फील्ड में है तो थर्टी परसेंट दिया जाता है और यदि ये लोकल जर्नी है तो उसमें उसे fifty percent of lump sum amount restrict कर दिया जाएगा। उसके बाद में जो एब्सेंस यदि छः घंटे से लेकर बारह घंटे के बीच में है तो वहाँ पर उसे दिया जाएगा पैंतीस परसेंट। यदि वो बारह घंटे से ज़्यादा है तो उस कंडीशन में बाहर है तो हंड्रेड परसेंट दिया जाता है और यदि लोकल जर्नी है तो उस कंडीशन में उसे fifty percent of lump sum amount का यहाँ पर भुगतान किया जाएगा। तो ये जो रेट है वो local ta da के बारे में है। तो उसके बाद में बीस सितंबर दो हज़ार अठारह को department of personnel and training की तरफ से एक ऑफिस मेमोरेंडम जारी किया गया था और उसके अकॉर्डिंग अब जो पे फिक्सेशन या फिर जो ऑप्शन है उसका लाभ एम ए सी पी के केस में भी दे दिया गया है। तो यदि किसी केंद्रीय कर्मचारी को seventh pay commission लागू होने के बाद में एम ए सी पी दी गई है तो उसके पास में ये ऑप्शन होगा कि वो अपना जो पे फिक्सेशन है एम ए सी पी मिलने के बाद में किस डेट से करवाना चाहता है। उसके पास में ऑप्शन होगा कि यदि वो डेट ऑफ एम ए सी पी या फिर नेक्स्ट डे ऑफ इंक्रीमेंट से अपना एम ए सी पी के लिए जो पे फिक्सेशन है वो करवा सकता है। तो इसका फ़ायदा भी यहाँ पर लाखों कर्मचारियों को मिलने वाला है। पहले ये सिर्फ प्रमोशन के मामले में था, एम ए सी पी के लिए आदेश जारी नहीं किए गए थे और अब इस महीने में एम ए सी पी के लिए भी आदेश जारी कर दिए गए हैं और अब कर्मचारियों के पास में ऑप्शन होगा कि वो किस डेट से अपना एम ए सी पी का पे फिक्सेशन करवाना चाहते हैं। और उसके बाद में अगली जो खबर है वो ये है कि सभी केंद्रीय कर्मचारी, पेंशनर, सैन्य कर्मियों, रेलवे कर्मियों के लिए एक जुलाई दो हज़ार अठारह से मिलने वाले महंगाई भत्ते की घोषणा भी सात सितंबर दो हज़ार अठारह को कर दी गई थी। और जुलाई दो हज़ार अठारह से सभी कर्मचारी, चाहे वो किसी भी श्रेणी के कर्मचारी हों चाहे पेंशनर्स हों, उन्हें उस उनकी बेसिक पे का नौ परसेंट महंगाई भत्ता दिया जाएगा। तो जो उन्हें पहले मिल रहा था सात परसेंट, उसमें दो परसेंट की बढ़ोतरी कर दी गई थी और उसको बढ़ाकर नौ परसेंट कर दिया गया था और इसके लिए आदेश जारी हुआ था सात सितंबर दो हज़ार अठारह को। तो दोस्तों ये आदेश रही, यानी जो ऑर्डर है वो महंगाई भत्ते के बारे में। और अब हम चर्चा कर लेते हैं, एक अगला आदेश है जो बात करता है कि तो रेलवे के जो कर्मचारी हैं जो कि एक जनवरी दो हज़ार छह या फिर उसके बाद में रिटायर्ड हुए थे ग्रुप डी कर्म एम्प्लॉय, उनको दो एक्स्ट्रा पास यहाँ पर दिए जाने के लिए Railway Board की तरफ से चौबीस सितंबर दो हज़ार अठारह को आदेश जारी किए गए थे। और इसमें सभी जनरल मैनेजर्स और जोनल रेलवेज के और प्रोडक्शन प्रोडक्शन यूनिट्स के उनको आदेश दिए गए थे कि ई I R F की मांग के अनुसार अब ऐसे सभी रेलवे एम्प्लॉयज जो कि ग्रुप डी में थे और वो रिटायर्ड हो गए थे एक जनवरी दो हज़ार छह या फिर उसके बाद में, तो उन्हें दो एक्स्ट्रा पास यहाँ पर दिए जाएंगे। तो ये कैटेगरी है और यहाँ पर जो number of passes admissible in one year, तो इस प्रकार से रहेगा। जो ग्रुप ए और बी जो कि बीस साल या फिर उससे अधिक की सर्विस की है उन्होंने तीन सेट्स दिए जाएंगे। और ग्रुप सी और ग्रुप डी के जो कर्मचारी हैं जो कि बीस साल और उससे अधिक सर्विस उन्होंने की है तो उन्हें दो फ्री पास यहाँ पर दिए जाएंगे, दो सेट्स और पास यहाँ पर उन्हें दिए जाएंगे। तो ये भी काफ़ी अच्छा यहाँ पर आदेश जारी किया गया है जिसका फ़ायदा लाखों रेलवे कर्मचारियों को मिलने वाला है। और दोस्तों उसके बाद में हम चर्चा कर लेते हैं यहाँ पर हमारे जो वरिष्ठ नागरिक हैं, पेंशनर्स और फैमिली पेंशनर्स, उनके लिए। तो उनके लिए केंद्रीय pension लेखा कार्यालय जो है उसकी तरफ से तेरह सितंबर दो हज़ार अठारह को जो सभी सेंट्रल pension प्रोसेसिंग सेल्स जो है, जो कि एक बैंक है, उनके जो हेड्स हैं उनको आदेश जारी किए गए थे। और इसमें उन्होंने दिया था कि जो ई स्क्रॉल्स हैं pension पेमेंट से जुड़े हुए उनको रेगुलर और सिस्टमेटिक मैनर में अपडेट किया जाए, क्योंकि बहुत सारे जो बैंक हैं वो इस काम को नहीं कर रहे हैं, जिसकी वजह से सी पी ओ का जो डाटा है और बैंकों को जो का जो डाटा है वो मैच नहीं हो पाता। इसकी वजह से कुछ मामलों में पेंशनर्स को एक्सेस पेमेंट का या फिर एक्सेस pension का पेमेंट हो जाता था, कुछ में pension उनका जो है वो रोक दिया जाता था, जिसकी वजह से पेंशनर्स और फैमिली पेंशनर्स को काफ़ी दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा था। इसलिए इन्होंने यहाँ पर सभी जो बैंक हैं उनको सख्त चेतावनी दी है कि यदि जो बैंक हैं वो इस काम को नहीं करते हैं ठीक से तो उनके खिलाफ सख्त कार्रवाई की जाएगी और उनको इस काम से डिबार भी किया जा सकता है। तो यहाँ पर काफ़ी सख्त यहाँ पर सी पी ओ ने आदेश दिए हैं कि non compliance of orders regarding pension disbursement, तो इसके लिए काफ़ी अच्छा यहाँ पर आदेश जारी किया गया, जिसका फायदा लाखों पेंशनर्स को होने वाला है, क्योंकि यदि जो बैंक हैं वो ठीक से डाटा भेज देंगी तो पेंशनर्स को भी समय पर pension मिल जाएगी। तो यहाँ पर आदेश दिया है कि वो जो pension पेमेंट से संबंधित जो भी ई स्क्रॉल्स हैं उनको रेगुलर अपलोड करें। उसके बाद में एक नेक्स्ट जो खबर है वो है कि अभी अठारह और उन्नीस सितंबर को नेशनल pension अदालत का आयोजन किया गया था सेंट्रल pension अकाउंटिंग ऑफिस के द्वारा। ये किया गया था सभी जो सिविल पेंशनर्स हैं उनके लिए, और पी सी डी ए pension Allahabad के द्वारा भी सभी जो डिफेंस के पेंशनर्स हैं, फैमिली पेंशनर्स हैं, उनके लिए भी pension अदालत का आयोजन किया गया था, जिसमें बहुत सारे जो pension से जुड़ी हुई समस्याएं थी, शिकायतें थी, उनका समाधान यहाँ पर किया गया था। और दोस्तों उसके बाद में जो हमारे पेंशनर्स और फैमिली पेंशनर्स हैं उनके लिए भी जो ये सितंबर महीने है महीना है उसमें जुलाई दो हज़ार अठारह से मिलने वाले महंगाई भत्ते यानी जो डीएनएस रिलीफ है उसके बारे में आदेश जारी किए गए थे और उनको भी अब जुलाई दो हज़ार अठारह से उनकी बेसिक pension का नौ परसेंट महंगाई भत्ता दिया जा रहा है। तो दोस्तों इस video में हमने उन सभी महत्वपूर्ण ऑफिस मेमोरेंडम्स के बारे में चर्चा की जो कि सितंबर दो हज़ार अठारह के बीच में जारी किए गए थे और जो कि हर एक केंद्रीय कर्मचारी पेंशनर्स से जुड़े हुए हैं। तो उम्मीद करते हैं कि इस video में जो खबर आपको दी गई है वो आपको फ़ायदे की रही होगी और आपको अच्छी लगी होगी। तो प्लीज़ video को लाइक ज़रूर करें, अपने दोस्तों से तो उसको शेयर करें जिससे वो भी इसके बारे में जान सकें। और यदि आप कोई इम्प्रूवमेंट चाहते हैं तो उसके लिए हमें कमेंट बॉक्स में आप कमेंट ज़रूर करें जिससे हमें भी पता लगे कि हम जो आपके लिए लेके आ रहे हैं वो आपको फ़ायदेमंद है या फिर नहीं है। और दोस्तों ऐसी ही लेटेस्ट और ऑथेंटिक अपडेट्स को यदि आप रेगुलर देखना चाहते हैं और अपडेटेड रहना चाहते हैं या फिर आप किसी भी आदेश का कोई कॉपी चाहते हैं तो हमारे चैनल को आप ज़रूर सब्सक्राइब करें। हमें आप ईमेल भी कर सकते हैं जिससे हम आपको ईमेल भेज देंगे और बेल आइकन को आप ज़रूर प्रेस करें जिससे हर एक नए video का नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाएगा और आप video देख पाएंगे। दोस्तों एक बार फिर से आप सभी को हमारे ये video देखने के लिए, चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए, इस video को लाइक और शेयर करने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।